ओम शांति। 16 जुलाई 2022 के ईश्वरीय महावाक्य। पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पॉइंट्स। बाबा ने कहा, अभी तुम पतित पावन बाप की संतान बने हो। जो अपने को ईश्वरीय औलाद समझते हैं वह अपने दिल से पूछे, क्या हम बाप समान पतितों को पावन बनाने का धंधा करते हैं? अगर परमपिता परमात्मा के साथ लव है तो लव का सबूत देना है, और सबूत है पतितों को पावन बनाना। बहुतों को पावन बनाएंगे तो बाबा इनाम देंगे। तुम बच्चों को भी बाप समान रूहानी हॉस्पिटल व यूनिवर्सिटी खोलनी है, लेकिन जो बाप के बने ही नहीं वह यह धंधा कर ना सके। ब्राह्मणों का कर्तव्य है सबको पावन बनाना। ऐसे बच्चे ही बाप के दिल पर चढ़ेंगे। अब तुम्हें कोई पतित कार्य नहीं करना, कभी विकार में नहीं जाना। अभी तुम धनी के बने हो, फिर और जो निधन के हैं उनको भी धनी का बनाने का पुरुषार्थ करो। तुम्हें मनुष्यों को कौड़ी से हीरे जैसा देवता बनाना है। यह तुम्हारी कल्प कल्पांतर की बाजी है। जो यह धंधा नहीं करते तो गोया ना खुद पावन बने हैं ना कोई को पावन बना सकते हैं। बाप से एक रस लव होना चाहिए। पुराने मित्र संबंधियों व पुरानी दुनिया से मोह निकाल देना है। जब वह निकले तब गुण धारण हो। आपस में लून पानी हो, कभी डिस सर्विस नहीं करनी। तुम्हें तो सर्विस लायक बनना है। सर्विस करने वाले सदैव खुशी में हर्षित रहेंगे। और लास्ट में बाबा ने कहा, एक दो की निंदा कर किसी के दिल को खराब नहीं करना। फलाने ऐसे हैं, यह बातें छोड़ पहले स्वयं को देखना है कि हम क्या करते हैं। क्या हम खुद पूरा बाप को फॉलो करते हैं? और अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से। मुरली का सार। मीठे बच्चे, बाप समान पतितों को पावन बनाने का धंधा करो, तभी बाप की दिल पर चढ़ेंगे। प्रश्न, किन बच्चों में गुणों की धारणा सहज होती है, उनकी निशानियां क्या होंगी? उत्तर, जो बच्चे पुराने मित्र संबंधियों से, पुरानी दुनिया से बुद्धि योग निकाल नष्टो मोहा बनते हैं, उनमें सर्व गुणों की धारणा सहज होती है।
वह कभी किसी की निंदा करके एक दो की दिल खराब नहीं करते। बाप को पूरा पूरा फॉलो करते हैं। सांवरे को गोरा, खारे को मीठा और पतितों को पावन बनाने की सेवा का सबूत देते हैं। सदा हर्षित रहते हैं। गीत, किसने यह सब खेल रचाया? ओम शांति। तुम बच्चे जानते हो, हम अभी ईश्वरीय संतान व ईश्वरीय संप्रदाय हैं। उसके पहले हम आसुरी संप्रदाय थे। अभी हमको ईश्वरीय मत मिलती है। ईश्वरीय मत क्या सिखाती है? पतितों को पावन बनाना। अब हरेक अपनी दिल से पूछते रहे, जबकि हम पतित पावन की संतान हैं तो अभी हम बाप का धंधा करते हैं या नहीं? दुनिया में तो बाप का धंधा अलग तो बच्चों का धंधा अलग अलग होता है। अनेक प्रकार के धंधे हैं, अनेक प्रकार की मतें हैं। बाप की मत अलग तो बच्चे की मत अलग। यह फिर है ईश्वरीय मत। तुम बाप को जानते हो, दुनिया सिर्फ गाती है, जानती नहीं है कि कैसे पतित पावन बाप आकर पावन बनाते हैं। तुम जानते हो पतित पावन बाप हमको पावन बनाए, पावन स्वर्ग का मालिक बना रहे हैं। यहाँ तुम्हारी है ही एक मत, श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ मत बाप ही आकर देते हैं। जो अपने को ईश्वरीय औलाद निश्चय करते हैं उनको अपने दिल से पूछना है। जो निश्चय ही नहीं करते उनसे यह धंधा भी हो नहीं सकेगा। जो बाप के बने ही नहीं वह यह धंधा कर न सके। बच्चे समझते हैं हमारी एम ऑब्जेक्ट ही है पावन बनना। चित्र भी सामने रखे हैं, नर से नारायण और नारी से लक्ष्मी बनना। लक्ष्मी नारायण की डायनेस्टी में हम जाएं, बाप आया है हमको पावन बनाने, तो अपने को देखना है कि हम बाप का कर्तव्य कर रहे हैं या नहीं। बाप ने क्या किया? यह हॉस्पिटल व यूनिवर्सिटी खोली। बच्चों का भी यही काम है। शुरू शुरू में जब बाप आया तो मकान तो छोटा ही था, मम्मा के कमरे से भी छोटा था। उसमें ही आकर परम पिता परमात्मा ने हॉस्पिटल अथवा यूनिवर्सिटी खोली। फिर धीरे धीरे मकान आदि बनते गए। पहले तो एक छोटी सी गली में मकान था, धीरे धीरे बढ़ता गया। तो बच्चों का भी यही कर्तव्य है। फिर शिक्षा भी देनी पड़े, पढ़ा लिखा ही यूनिवर्सिटी खोलेगा ना। हाँ, अनाड़ी भी खोल सकते हैं, खोलकर जो पढ़ने पढ़ाने जाते हैं उनको देंगे।
आप प्रिंसिपल बन चलाओ जिससे बहुतों का कल्याण हो। बाप भी कहते हैं तुम ब्राह्मणों का धंधा ही है पतितों को पावन बनाना। कोई पतित कार्य नहीं करना है, कभी विकार में नहीं जाना। किसको कहना कि पवित्र बनो तो बहुत अच्छा है। समझाया जाता है पवित्र के आगे अपवित्र लोग माथा तो टेकते ही हैं। पहले पहले जब भक्ति मार्ग शुरू हुआ तब सन्यासी नहीं थे, वह तो बाद में आए हैं। उस समय सन्यासी कोई ज्ञान नहीं देते थे, यह तो पीछे सर्वव्यापी का ज्ञान निकला है। पहले तो कहते थे हम ईश्वर और ईश्वर की रचना को नहीं जानते हैं, ना ही समझते थे कि वह बाप है। बाप फिर सर्वव्यापी कैसे हो सकता। अब बाप तुम बच्चों को समझाते रहते हैं। सर्वव्यापी के ज्ञान ने ही भारत को कंगाल, बेमुख, नास्तिक, निधन का बना दिया है। अब तुम धन के बने हो, फिर और निधन को, को धन का बनाने का पुरुषार्थ करो। जो पंडा बन आते हैं तो धन का बनाकर धनी के पास ले जाते हैं ना, उनको भी कशिश होती है कि बरोबर धनी बेहद के बाप से हमको बेहद का वर्षा मिलता है। बेहद का वर्षा है बेहद स्वर्ग की बादशाही। हद का वर्षा है नरक, नरक में दुख है, इसलिए इसको बादशाही नहीं कहेंगे, गधाई कहेंगे। अब बच्चों को बाप की सेवा करनी है, पतितों को पावन बनाना है। सारा दिन यही धंधा करना चाहिए, पतितों को पावन कैसे बनाएं। पहले तो प्रश्न है कि हम खुद पावन बने हैं, हमारे में कोई विकार तो नहीं है, हमारा परम पिता परमात्मा के साथ इतना लव है। अगर लव है तो लव का सबूत कहाँ? सबूत है पतितों को पावन बनाने के धंधे में रहना। यह धंधा नहीं करते हैं तो गोया ना खुद पावन बने हैं ना बना सकते हैं। यह धंधा नहीं करते हैं तो उच्च पद पा नहीं सकेंगे, कल्प कल्पांतर की बाजी हो जाएगी। समझेंगे कि इनकी तकदीर में नहीं है, ईश्वर को पाया भी फिर भी यह धंधा नहीं सीखे। बाप के दिल पर वह चढ़ेंगे जो पावन बनाने का धंधा करेंगे। मनुष्यों को कौड़ी से हीरे जैसा देवता बनाने का पुरुषार्थ करना होता है। बाबा मम्मा भी वही पुरुषार्थ करते हैं। बाबा भी सर्विस पर जाते हैं, बच्चों के तन में विराजमान हो पतितों को पावन बनाने का रास्ता बताते हैं। तो अपने को देखना चाहिए कि हम उन जैसी सर्विस करते हैं।
अगर नहीं करते तो दिल पर चढ़ नहीं सकते। कई तो मोहवश फंसे हुए रहते हैं। बाप से तो एक रस लव होना चाहिए ना, और सबसे नष्टो मोहा होकर दिखाना है। पुराने मित्र संबंधियों, पुरानी दुनिया से मोह निकल जाना चाहिए। जब वह निकले तब गुण धारण हो। कई बच्चे तो सारा दिन क्या करते रहते हैं, एक दो के दिल को खराब करते, निंदा करते रहते हैं, फलाने ऐसे हैं, यह ऐसा है। पहले तो अपने को देखना है, हम क्या करते हैं। बाप को हम फॉलो करते रहते हैं, फॉलो करें तब खुशी का पारा चढ़े। सर्विस करने वाले खुशी में सदैव हर्षित रहते हैं, नाम तो निकलता है ना। बाप कहते हैं तुमको तो वनवाह में रहना है, आठ चत्तियों वाला कपड़ा पहनना है, ऐसा समय भी आना है, ऐसे तकलीफ होगी जो टूटा फूटा कपड़ा भी मुश्किल मिलेगा पहनने के लिए। इसलिए इन सबसे ममत्व मिटा देना चाहिए। जो भी आसुरी मित्र संबंधी आदि हैं उनसे बुद्धि योग हटाना है। अपनी चढ़ती कला है उसका भी सबूत चाहिए ना। जो पंडे बनाते हैं वह सबूत देते हैं। सर्विस लायक बनना है, ऐसे नहीं डिससर्विस करें, लून पानी हो आपस में ही लड़ते झगड़ते रहे। डिससर्विस करने वाले का पद भ्रष्ट हो जाता है। मनुष्य मनुष्य में कितने लून पानी हो रहते हैं, बात मत पूछो। तुम्हारा धंधा है उनको बहुत मीठा बनाना। कोई ऐसे फिर लून पानी बनने वाले मिल जाते हैं तो कहते हैं भाभी यह भी सहन करना है, हमको फिर भी प्यार से नमक को चेंज कर मीठा बनाना है। देखो सूर्य में कितनी ताकत है जो खारे सागर से पानी खींचकर मीठा बना देते हैं। यह भी उन्हों की सर्विस है ना। इसलिए इंद्र देवता कहते हैं, वर्षा बरसाते हैं, तो बच्चों में भी इतनी ताकत होनी चाहिए। ऐसे नहीं कि और ही खारे बना दे, कोई कोई तो खारा भी बना देते हैं, उनकी शक्ल ही प्रत्यक्ष हो जाती है। खारे की शक्ल सांवरी, मीठे की शक्ल गोरी। तुमको तो खुद गोरा बन और सांवरों को भी गोरा बनाना है। बाप कितनी दूर से आकर यह सर्विस सिखलाते हैं।
बाप की सर्विस ही यही है, पतितों को पावन बनाना। बहुतों को पावन बनाएंगे तो बाबा इनाम भी देंगे। दिल से पूछना है, हम कितनों को गोरा बनाते हैं। अगर नहीं बनाते हैं तो जरूर कोई कुकर्म करते हैं। बाप की मत पर ना चलने से कुकर्म ही करते हैं। फिर पावन बनाने वालों के आगे भरी ढोनी पड़ेगी। जिनमें ताकत है वह कहेंगे बाबा भले हमें कहीं भेज दो, हॉस्पिटल तो बहुत खुल सकते हैं, परंतु डॉक्टर्स भी अच्छे होने चाहिए ना। कोई ऐसे भी डॉक्टर होते हैं जो उल्टी सुल्टी दवाई दे मार भी देते हैं। यहाँ तो यह ईश्वरीय दरबार है, सबका खाता बाप के पास है। वह तो अंतर्यामी है ना, सभी बच्चों के अंदर को जानते हैं। यह तो बाहरयामी है, यह भी औरों को पावन बनाने का पुरुषार्थ करते रहते हैं। जो पावन नहीं बनते वह सजाएं भोग अपने अपने सेक्शन में चले जाएंगे। सबको अपना अपना पार्ट बजाना है, नंबरवार आना है। आगे व पीछे आते हैं ना, बीच से तो नहीं निकल आएंगे। जैसे झाड़ होगा वैसा ही फल लगेगा, उसमें फर्क नहीं पड़ सकता। अभी झाड़ बिखरा हुआ है, कोई कोई किस किस धर्म में कन्वर्ट हो गए हैं। हर एक नेशनलिटी की संख्या कितनी है समझ नहीं सकते। हर एक की रस्म रिवाज अपनी अपनी है। तुम जानते हो जैसे मूल वतन में थे, नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार हिसाब किताब चुकतू कर वहाँ जाए सभी को रहना है। ऊपर में निराकार आत्माओं का झाड़ है, कितनी स्पेस लेते होंगे, बहुत थोड़ी होगी। जैसे पोलार आकाश तत्व तो बहुत लंबा है, मनुष्य कितनी थोड़ी स्पेस में रहते हैं। समझ में आता है इतने तक मनुष्य हैं। सागर में तो मनुष्य नहीं रहते होंगे, धरती पर ही मनुष्य हैं। सागर का तो अंत ले नहीं सकेंगे, इम्पॉसिबल है। ऊपर जाने की कोशिश करते हैं परंतु है तो बेअंत ना। बाप को बुलाते हैं कि आकर पतित से पावन बनाओ, ऐसे नहीं कि हम वहां जाकर आकाश तत्व का अंत लेवें। हम आत्माएं ऊपर में रहती हैं तो भी स्पेस थोड़ी लेते हैं। आकाश तत्व तो बहुत बड़ा है, ऐसे नहीं ईश्वर वहां बैठ ट्रायल करेंगे कि देखें आकाश तत्व कितना लंबा है। यह कब बुद्धि में ख्याल भी आ नहीं सकता। उनकी बुद्धि में है ही पार्ट बजाने का। ऐसे नहीं कि महातत्व का पता लगाना होगा, यहाँ से गया और अपनी जगह ठहरा, वहाँ कोशिश कुछ नहीं करता है।
बाबा कहते हैं, मैं थोड़े ही यह कोशिश करता हूँ, यह तो बेअंत है। अच्छा, अंत पाने से फायदा ही क्या? कुछ भी फायदा नहीं। फायदा है ही पतितों को पावन बनाने में। आत्माएं निर्वाण धाम से आकर यहाँ पार्ट बजाती हैं, बाप भी आकर पार्ट बजाते हैं। वह है शांति धाम। वहाँ यह कोई संकल्प नहीं आता कि यह देखें वो देखें। यहाँ मनुष्य क्या-क्या करते रहते हैं, कितनी मेहनत से अंत लेने जाते हैं। बच्चों को पता है समय बहुत थोड़ा है, लड़ाई लग जाएगी, फिर उन्हों का आवाज़ आदि सब बंद हो जाएगा, ऊपर में आना जाना बंद हो जाएगा। यह सब तो जैसे पैसे बर्बाद कर रहे हैं, फायदा कुछ भी नहीं। समझो कोई जाते हैं, क्या भी आकर बताते हैं। इसमें waste of time, waste of money, waste of energy, सबका यही हाल है सिवाय तुम बच्चों के। सो भी जो पुरुषार्थ करते रहते हैं कि हम जाकर बाप का परिचय देवें, तो बाप से वर्षा ले लेवें। बाप का ड्रामा में हाईएस्ट पार्ट है नई दुनिया की स्थापना कर उसके लायक बनाना। अब तो सृष्टि का अंत आ गया है। कितना भी लोग माथा मारते रहते हैं, टाइम वेस्ट करते हैं। एवरेस्ट पर मानो जाकर खड़े हो जाते हैं, फिर भी फायदा क्या? मुक्ति, जीवन मुक्ति तो मिलती नहीं। बाकी दुनिया में तो दुख ही दुख है। तुम्हारी बुद्धि अब सॉल्वेंट बन गई है। तुम पुरुषार्थ करते हो औरों को आप समान बनाने का। स्कूल के टीचर्स, प्रिंसिपल्स को भी यही समझाओ। बेहद की हिस्ट्री ज्योग्राफी तो सिखलाते नहीं हैं। सतयुग से त्रेता, द्वापर से कलयुग कैसे होता है, यह है बेहद की हिस्ट्री ज्योग्राफी। इनको जानने से तुम चक्रवर्ती बनेंगे। हम यह वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी समझाते हैं, सृष्टि का चक्र कैसे फिरता है। आओ तो हम तुमको परम पिता परमात्मा का परिचय देवें, जिसको निराकार कहते हैं। उनकी हम बायोग्राफी सुनाएं। ब्रह्म योगी तो ब्रह्म का ही ज्ञान देते हैं, फिर कहेंगे कि ब्रह्म सर्वव्यापी है। परमात्मा तो नॉलेजफुल है, ज्ञान का सागर है। तत्व को ज्ञान का सागर थोड़े ही कहेंगे। बाप तो बच्चों को भी आप समान ज्ञान का सागर बनाते हैं, वह तत्व कैसे आप समान बनाएंगे? अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते, गुड मॉर्निंग। धारणा के लिए मुख्य सार, पहली पॉइंट, चढ़ती कला का सबूत देना है। सबसे मोह निकाल सर्विस लायक बनना है। अपने आप को देखना है। दूसरे की निंदा करके एक दो की दिल खराब नहीं करनी है। कोई भी कुकर्म नहीं करना है। बाप समान रहम दिल बनना है। कौड़ी से हीरे जैसा बनने का पुरुषार्थ करना है। लून पानी अर्थात खारे को मीठा बनाने की सेवा करनी है। वरदान, कर्म और योग के बैलेंस द्वारा निर्णय शक्ति को बढ़ाने वाले सदा निश्चिंत भव। कर्म और योग के बैलेंस द्वारा निर्णय शक्ति को बढ़ाने वाले सदा निश्चिंत भव। सदा निश्चिंत वही रह सकते हैं जिनकी बुद्धि समय पर यथार्थ जजमेंट देती है, क्योंकि दिन प्रतिदिन समस्याएं, सरकमस्टांस और टाइट होने हैं। ऐसे समय पर कर्म और योग का बैलेंस होगा तो निर्णय शक्ति द्वारा सहज पार कर लेंगे। बैलेंस के कारण बाप दादा की जो ब्लेसिंग प्राप्त होगी उससे कभी संकल्प में भी आश्चर्यजनक प्रश्न उत्पन्न नहीं होंगे। ऐसा क्यों हुआ, यह क्या हुआ, यह क्वेश्चन नहीं उठेगा। सदैव यह निश्चय पक्का होगा कि जो हो रहा है उसमें कल्याण छिपा हुआ है। स्लोगन, एक बाबा से सर्व संबंधों का रस लो और किसी की भी याद ना आए। एक बाबा से सर्व संबंधों का रस लो और किसी की भी याद ना आए। अच्छा।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त GYANMOTI.